नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे dr ambedkar scholarship portal के बारे में। तो जो इंस्टीट्यूट लेवल का काम होता है वहाँ पर कुछ अपडेशन जो है वो करनी होगी इस बार, क्योंकि काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो नई अपडेट कर दी गई हैं इंस्टीट्यूट लेवल पर। तो कुछ चीज़ें जैसे हेड ऑफ इंस्टीट्यूट से इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर है या ग्रीवेंस ऑफिसर है, उनकी जो डिटेल्स है वो आपको इंस्टीट्यूट आईडी में अपडेट करनी है। तो उसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कौन-कौन सी चीज़ें जो है वो अपडेट करनी पड़ेंगी, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी और अपडेट्स आएंगी इसके बारे में वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप सब जानते हैं कि यहाँ पे हमें इंस्टीट्यूट के लिए लॉगिन करना पड़ता है। तो हमें यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करके यूज़र नेम पासवर्ड फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद लॉगिन कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ जो इंपॉर्टेंट नोटिस है, यानी कि कुछ जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो आपको देखने को मिलेंगी, तो वो आपने यहाँ से रीड कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे आपने क्रॉस कर देना है। तो अभी इस पोर्टल पे हमें जो चीज़ मेन काम करना है वो है इंस्टीट्यूट एडमिनिस्ट्रेशन पर। तो हमें यहाँ पर जो रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट प्रोफाइल है उसको अपडेट करना है, बैंक अकाउंट को अपडेट करना है, सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है और उसको अपलोड करना है। तो तीनों चीज़ों के बारे में आपको टर्न बाय टर्न मैं आपको बताने वाला हूँ। तो, तो सबसे पहले मैं बात करूँगा रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट प्रोफाइल की। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट्स की जो डिटेल्स है वो दिखाई देगी। तो हमें जो चीज़ें अपडेट करनी है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इंस्टीट्यूट यूडाइस कोड, तो वो हमें यहाँ से ऑलरेडी फिल्ड मिलेगा। उसके बाद HOI यानी कि इंस्टीट्यूट्स का जो हेड है उसका नाम आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इसको चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप वही रहने देंगे। उसके बाद इंस्टीट्यूट्स हेड का जो आधार नंबर है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद उसका जो जेंडर है, मेल फीमेल है जो भी है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। तो उसका जो डेजिग्नेशन है वो क्या है, जैसे प्रिंसिपल है या सेकंड प्रिंसिपल है या लेक्चरर है, वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद हेड ऑफ इंस्टीट्यूट्स का मोबाइल नंबर आप, आप यहाँ पे अपडेट करेंगे। उसके बाद आपको अपनी जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पे आपने फिल करनी है। उसके बाद आपको लैंडलाइन मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद इंस्टीट्यूट्स का एड्रेस जो है वो आपको यहाँ पे अपडेट करना है, लैंडलाइन नंबर अपडेट करना है, ईमेल आईडी अपडेट करनी है। उसके बाद आपके इंस्टीट्यूट्स की कैटेगरी क्या है, तो यहाँ पे मैं जैसे रिकॉग्नाइज स्कूल्स कॉलेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ग्रीवेंस एड्रेसल ऑफिसर GRO का नेम फिल करना है, तो ये आपका प्रिंसिपल का नाम है यहाँ पे आएगा, तो उसका जो भी जेंडर है वो यहाँ से आपने सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर दोबारा से उसका आधार नंबर जो है वो फिल करना है आपने, उसका जो डेजिग्नेशन है वो आपने फिल करना है, उसका मोबाइल नंबर फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद आती है बात डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर की, तो ये आपको ऑलरेडी प्री फिल्ड मिलेगी, इसको आपने चेंज नहीं करना है। उसके बाद दोबारा से इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर का नाम आएगा यहाँ पे, फिर से दोबारा से आपको मेल फीमेल सेलेक्ट करना है। उसके बाद आधार नंबर फिल करना है, डेजिग्नेशन क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है। तो ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपने अपडेट इंस्टीट्यूट्स प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है।
तो इंस्टीट्यूट आईडी को, प्रोफाइल को अपडेट करने के बाद नेक्स्ट हमारा जो काम है वो है बैंक अकाउंट जो होगा उसको अपडेट करना। हमें यहाँ पे सेकंड वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है, रजिस्टर बैंक अकाउंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बैंक अकाउंट नंबर है वो पहले से दिए गए हैं और अगर आपने पहले से दिया है नंबर और अकाउंट नंबर दिया है उसको अपडेट करना चाहते हैं या उसको वो बंद हो चुका है उसको चेंज करना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट टू एडिट पे करके उसको चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे जाके post matric scholarship scheme for SC यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप उसको आईएफएससी कोड को फिल करेंगे और फिल करने के बाद अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है उसको आप ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ जैसे मैंने आपको बताया अगर आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप एडिट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है वो अपडेट कर देना है। तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारा जो थर्ड स्टेप है वो है डाउनलोड एंड अपलोड अंडरटेकिंग का। तो ये जो परफॉर्मा होगा ये आपने तब अपलोड करना है आपके स्टूडेंट जो है वो अप्लाई हो जाएंगे, यानी कि आपके स्कूल की तरफ से एस सी बी सी जो भी स्टूडेंट हैं उनका जो स्कॉलरशिप है जब आप अप्लाई कर दोगे उसके बाद आपको डाउनलोड अंडरटेकिंग सर्टिफिकेट पर क्लिक करना है। तो आपको इस तरह से एक सर्टिफिकेट जो है वो अंडरटेकिंग का मिलेगा। तो इसमें जो भी आपके स्कूल के अकॉर्डिंग इन्फॉर्मेशन होगी वो आपने फिल करनी है और उसको जो भी आपकी डिटेल्स होगी वो करने के बाद अटेस्टेड करवाएंगे और अटेस्टेड करवाने के बाद आपने यहाँ चूज़ फाइल पे जाके इसको अंडरटेकिंग फॉर्म को अपलोड कर देना है। जब आपकी सारी जो स्कॉलरशिप है वो अप्लाई हो जाएगी स्टूडेंट्स, उसके बाद आपने अपडेट करना है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे एक और चीज़ आपको फिल करनी है, आ, वो है एंटर स्टूडेंट पासिंग परसेंटेज। तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे पासिंग परसेंटेज फिल करनी है। तो यहाँ पे हमें पासिंग परसेंटेज उन स्टूडेंट्स की फिल करनी है जो हमने लास्ट ईयर अप्लाई करवाए थे और वो पास आउट कितने हुए हैं। अगर वो सभी पास आउट हो चुके हैं तो वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आएगा। बाकी जितने भी रह गए हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे आएगी। उसके अकॉर्डिंग कितने परसेंट आपकी जो स्टूडेंट है वो पास हुए हैं वो यहाँ पे आपने फिल करना है। उसके बाद forward to line department for approval को आपने सेंड कर देना है। तो इस तरह से आपको अपना जो इंस्टीट्यूट है उसको इंस्टीट्यूट्स को प्रोफाइल को अपडेट करना है, बैंक अकाउंट को अपडेट करना है, जो अंडरटेकिंग है उसको स्कॉलरशिप को अप्लाई करने के बाद अपलोड करना है, या इसके अलावा जो स्टूडेंट की पास परसेंटेज है उसको आपने यहाँ पे अपडेट करना है। तो ये कुछ चीज़ें जो है वो आपने इंस्टीट्यूट प्रोफाइल में जाके अपडेट करनी है। जैसे ही जैसे आपकी जो स्टूडेंट स्कॉलरशिप अप्लाई करते जाएंगे तो आपको यहाँ पे जो स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन है वो शो होती जाएगी, तो आपको उसको फॉरवर्ड करते जाना है। तो चलिए आज की इस वीडियो को यही ख़त्म करूँगा। जल्दी मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।